असलामलेकूम आज मैं आपके साथ जो राइसिपी करने वाली हो गोभी गोश्ट है गोभी गोश्ट कोई नए राइसिपी नहीं है वो हर गर में बनती है लेकिन मेरे जो ट्रीक है वह ये है कि गोभी बिल्कुल गलेगी और खड़ खड़ी खड़ी भी पकेगी उसके लिए मैंने एक मीडियम प्यास मीडियम ट्माटर चार से पांच मिर्चे और दो लैमन लियें लिए लैमन अगर बड़े सा इसका तो एक लेलेनी तो दो है उसके बाद मैंने 2 कप ऑयल डालक से प्यास दे जो एक फैस में डाला कर जो ऐनने, उसम vontade क टाला की करद मतना करने. मसाले को पीर अच्छे से जिपन रमीक, मैंने साथ के लोग वहां दो एदकारों baş़े हैंैं स्पाइसिस डालने के बाद इनको अच्छे तरीके से साथ बून लेना है मसाले को थोड़ा थोड़ा पाइन करके अच्छे से मैंने थोड़ी देर पांच-दस मिन के लिए बूनना है थोड़ी दबाई इसका थोड़ा थोड़ा पाइन अड़ करती गही है और सासार मसाले को अच्छे से बूनती गई हैं ये लखे मसाला जो मेरी इस टाइबी ग्रेवी जो है वो इस कदर प्यारी और जमी कदर पक चुकी है उसके बाद मैंने इसके अंदर तीन पाओ गोश्ट डाला था चिकन का और उसको मैंने भी अच्छे से उसको भी भून लिया है चिकन को अच्छे से आपने थोड़ा थोड़ा पाई डालके बूनते जाना है थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करते जाना है जैसे ही चिकन अच्छे से बून जाए उसके बाद यह जो मैंने आदा किलो गोपी ली थी उनको मैंने इस तरह बीच में डाल दिया मैंने इसको अच्छे से हिसके अंदर बूण लिए और इसके लामन इंदर ब डाल दी हैं और पानी में बिल्कुल भी एड़ नहीं किया कि चब गोपी डॅब डल जाती है भी इस पैसे पानी भी आड़ है यह उत्टी करते तो इस बार अच्छे से मैंने को बूनने के बाद मैंने इसको द व मैरे मारन छोपन आरं को और तो देखि को दिकelnाओं से Lasu वह संच को सब्सक्राइब करें मतल ап को क्या सबस्क्राइब आप क Здरीं कि शयक्तों पुजुट मैरे मैं हम इस की सीमवित देखे निशा से착ए झाल झाल